हेलो दोस्तों कैसे हैं सब लोग ताज के रेशिपी में मैं बनाने वाले हूं दोस्तों मूली का चिला तो आई दोस्तों सुरू करते हैं बनाना मूली का चिला बनाने के लिए हमें यहां पर यह सामेगरी लगेगे मूली को कदू कश लिया है तो मूली को मैंने कदू कश कर लिया है दोस्तों यह दखिए मिल के बहुत अच्छे से बारी को मैंने कदू कस कर लिया है साथ में दो हरी मिर्च ले लिए दोस्तों बारी काट लिया है एक टमाटो को मैंने कदू कस कर लिया है अद्रग जो दिखा था मैंने दोस्तों उसको भी कदू कस कर लिया है जो हाप प्याज काटा खुद घर पे ही पीस कर रड़ी किया है दोस्तों तो हम यहां पर आप बॉल में चावल काटा डाल देते हैं तीन से चार चमच चावल काटा तो यहां पर मैंने चावल काटा डाल दी है दोस्तों और यहां पर मैंने लिए है दो चमच बड़ी चमच से बैसन इसको भी ह चावल के अटा के जगहावू सूजी भी डाल सकते हैं तो आभ यहां पर मैं थोड़ा साजड़ायप और अजमान को करस करता डिया है तो आप दौर दूदम नहीं मनें आप सबस्क् הי Movement प्राइब के अनुसार नमाक और शाथ में डार रहा है यहां पर थोड़ी सी काली मृष्ट का पाड़र इससे टेस्ट बहुत बढ़ने आगा दोस्तों अशाथ में कलर के लिए हल्दी पॉर्ड़ डार रहे हूं और यहां पर चिली प्रस नहीं ले रहे हैं दोस्तों कि मैं त करको अब शेहां तो थोड़ा साथ गर दे दुका मसाला पाड़र आधा-चमसस कम लिया है दोस्तों आ और आधाचमस से हलका कम यहां कश्मीरी लावीच पाड़र डाला आएँ तो मसाला यहां पर मेने डाल दिये हैं दोस्तों सबसे पहले नद्ली लड़ाों उपाझस प हरा भूप में लीगा उत्पर गियुआ हम कة scaling नद्ट में पैलने काणी पानी को लिए में सबसे वर करके दूपर हम hè अब यहाँ पर हम डाल दो जाima लेते हैं, तो यहाँ पर ढाल दो तो इसको भी अब हम अच्छे से मिला लेते हैं, तो अब हम यहां पर डाल देते हैं दोस्तों जो हमने मुल्डी प्याज रख लेशन टमाटर हर मीर चोगरा जो कडू कस करके रखे थे वह सब तो यहां पर मैंने सारा कुछ डाल दिया है दोस्तों तो अब हम इसको चलते पहले अच्छे से मिला लेते हैं तो मैंने अच्छे से मिला लिए हैं दोस्तों यह दोखिए पूरा हमारा चिल्ला चिल्ला के लिए प्येश्ट हमें सही है दोस्तों और यहां पर पानी का इस्तमाल देखे दोस्तों आधा कटरी से हलका से जादा लगा है और अपनी बाच गया है तो हमारा यह चिल्ला बानान दोस्ते इंहां पर में भीया है तो इन पर में और रिफाइन वीर दें हैं च्छे से पूरे इस पूरे तावा में हम फ्ला देते हैं डोस्तो एक पर्ष भे ईया है इसको ज्यादा हमें पतला नहीं कमाना है दोस्तों आरा कर्थी वो डाल देते हैं और इसको अच्छे से पूरे में खेला देते हैं अच्छे से दोने करब से हम अलट पलट करके इसके श्याक लेंगे तो मैंने फेला दिया है दोस्तों अब रहें हम सार सार से यहां करें तेल लगा देंगे किनारे किनारे से हल्का सर अब इसको हम पकने देते हैं दोस्तों थोड़ा सा हम तेल उपर के हिसे में भी डाल देते हैं दोस्तों क्योंकि जब हम इसको पलटेंगे तेल इधा से भी पक रहा है ताव इसको पकने देते हैं धीने आज में तो लो हम इसको पलट देते हैं दोस्तूं पहली इस तरह सार से इसका आपन ना इस तरह से यह इस तरह से हटा लोगे phrases तब इसको होई पलत केते हैं तो देखिए दोस्तों एक साथ से कितना अच्छा पाफिर्या है तो हल्का सब्सक्राइब डाल देते हैं तो देखिए दोस्तों हमारा ये पहला चेला बंद करके रड़ी हो गया आपको हम जो हमने पल्टा था दूसरे तरफ से देखिए कितना अच्छा से दोनों तरफ से सीख गया हमारा चेला तो चलते हैं दोस्तों पहला चेला तो बंद करके रड़ी हो गया तो इसको अब हम निकाल लेते हैं बागी का यहां पर मैंने पल्ट ले लिए है दोस्तों हमने अब छिला इस देते हैं तो पहला चेला हमारा बंद करके रड़ी हो गया दोस्तों तो बागी का हम इसी तरह से बना करके सेम हम रेडि कर लेते हैं तेल में डाल दी है तवा पर इसी तरह हम कपड़े से इसको फेला देंगे पूरे में आप हम यहाँ पर इस पेस्ट को डालेंगे इस कर्षी से देल कर्षी में हम डाला यहां कर दोके इसी तरह हम सेम फेला देंगे तो हमारा सारा चेला बन बढ़ से रेडि हो गया दोस्तों तो मेरी रेसिपी मुली का चिला बन करके रेडही हो गया दोस्तों न सुनल्ज wähl कमेंट में जरूर बताना लाइक एंड नसे स्क्राइब कर ग और हाँ दोस्तों ये चिला दोस्तों भंऑन तो बना है आपको तोड़ के दिखाती हूं तो भी दहएं द्धैक में जरूर बताओ ना लाइक एन सब्सक्राब करताना ज्यादा सब्सक्राइब करताना थैंक यू दोस्तों